मैं मानता हूँ चाहे मेर्ट जला हो जब प्रदेश हो देश हो कहीं कोई वक्तिकलत काम करता है तो उसको उसके अनरूप सच सच सदा मिलनी चाहिए और लोगों को न्याय मिले हमारी कुरी समेधना पुरी परिवाल के साथ है और उमीद करता हूँ किस प्रकार का प्रकन कभी दुबारा ना हो जहां तक बजरी का मामला है इसमें मुझे लगता है कि सरकार को पड़कदा उठाना चाहिए अगर कहीं कोई गैर कारूनी काम हो रहा है उससे उसको अगर सरकार परशासन सक्ति से नहीं निम्टेगी तो और लोगों साहस पढ़ेगा इस परकार के काम करने और अगर ऐसी गटनाओं से लोगों का मनुवर पूटा है अलिये मौजवान पुलिस में काम करता है और पुलिस फोर्स का मनुवर पूटेगा अगर हम लोग सक्ती से नहीं निम्टेगे तो आगर करूंगा सरकार से भी कि सारी बाते छोड़कर अगर गैर कानूनी इलेगल पुलिस को परशासन को सरकार को एक गहन निश्पक्ष और एक ऐसी जांच करानी चाहिए जिससे पूरा अथात्त सामने आए मैंने परीजनों से मुलाकात करी है और हम चाहेंगे कि सरकार इनके पूरे परिवार को जो मापदंड है पूरी मदर सायता सरयोग करें तीन चोड़े बच्चे हैं उनकी पढ़ाई उनकी जो विद्वा है उनकी लिए धन्राशी का संसादन पर्याप मात्रा में पहुंच चके और हर संबब सरयोग हम लोग भी करेंगे लेकिन मुझे लगता है कि इस प्रकार का अगर हाथ्षा कहीं और कुछ अंदेशा जो परिवार को है उसका भी खुलासा होना चाहिए लेकिन जांज के बाद होना चाहिए तुरंट प्रभाव से अब तक एक वेक्ति को डिटेन किया है लेकिन कारवाई और गल्दी हो ताकि गल्ती के सेजा तुरंट मिले और को वेक्ति भी हो मैं म प्रकार का प्रकन तभी दुबारा ना हो जिले प्रदेश के लिए जहां तक बजरी का मामला है इसमें मुझे लगता कि सरकार को कड़कादा मुठाना चाहिए अगर कहीं कोई गैर कारूनी काम हो रहा है उससे उसको अगर सरकार परशासन सक्ति से नहीं निम्देगी तो औ करने के लिए और इस एसी गटनाओं से लोगों का मनुबर चूटता है नाजवान पुलिस में काम करता है और पुलिस का मनुबर चूटेगा अगर हम लोग सक्ती से नहीं निम्देगे तो आगर करूंगा सरकार से भी कि सारी बाते चोड़कर अगर गैर कानूनी इलेगल ग कारवाई हो तो कितना बड़ा प्रभावशाली रखती हो लेकिन उसके कहने पर का सरकार आख मून लेगी और गैर कारवाई होती रहेगी उसको बरदास नहीं करेंगे इन्होंने जो कहा है कि तीनों चोटे बच्चे हैं उनके पढ़ाई के लिए सरकार खर्चा उनका उठाए शहीद के दरजी की मांग रखी है उसकी विजान सरकार को करनी चाहिए कैसे उसको दे सकते हैं रहने के लिए मकान उनके जो धर्म पत्नियां को आर्थिक मदद और इल करने का काम करना चाहिए कर जो कठवा में हुआ है इस पकार के आतंकी घतनाय लगतार बढ़ रही है और मुझे आश्यर है सुप्रीम कोट ने लिदीश दिया है केंद की सरकार को कि सितंबर से पहले-पहले जम्मु कश्मीर में विदान सभा के चुनाब कराने है सरकार कर देती हो सरकार से शहीद लोग कर रहे हैं और उन्हों-था जाने जा रही हैं तो कहुंस को बूल झायए अप दावा कर दिया रही है तो यह बहुत बड़ा मुत्ता है और मुझे लगता है कि इसको हम लोग चाहेंगे सरकार इसे अपना स्वश्चे करन दे जवाब दे और स्थी से कारवाइब करें हम सब लोगों की बड़ायक दिल की बैठक हैं सब चच्चा करेंगे बजट कल आएगा और शाइद बहुत दिनों बाद ऐसा हो रहा है कि राजसरकार का बजट पहले आ रहा है कि इन सरकार का बाद में आएगा अब चुनों ने अंतरम बजट पेश किया था बहुत सारी बाते तो उस बजट की पूरी नहीं हो पाई है लेकिन जहां तक अपता कमें रविया देखा है सरकार में तेह नहीं हो पारहा कि कोन क्या जम्यदारी समालेगा आपस में इतना खचाव है इतने सारे सर्टा के किंडर बन चुके हैं मंतर इस्तिफा दे रहे हैं वो अस्विकार रा जा रहा है अस्विकारा किया जा रहा है किसको मालूम नहीं है तो असमंजिस किसी बनी हुई है इस सरकार को मुझे लगता अपने कारशाली को सोधारना चाहिए जन्ता ने बहुमत देकर राज करने का आपको निर्देश दिया है और अभी सरकार को सब 6-7 मैंने हुए हैं ले अब आचार सेंता का भाना लेकर हम कब तक काम रोक के रखेंगे तो हर चेत में बिजली पानी की जो किल्य दिजबार हुई है शायद पहलिती कभी नहीं हुई तो सरकार तो अपना काम नहीं कर पा रही है और मुझे लगता है कि जन्ता भी कल देखे कि किस पाका कब जड़ किसा का लेकर आती है तो अभी जो टास राजी को लेकर जो जो माननी मंत्री इस पर्देश के हैं उनको बिजबता अपना धिहान अपने डपार्ट्मेंट पे अपने कामों पर और जन्ता की सेवा पर लगाना चाहिए और चौबेश घंटे सरफ बयान देना और विरोधियो से नुम्हारा.